नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बीपीएससी सड़सठवीं पीटी परीक्षा के पेपर लीक को लेकर पिछले दिन शुक्रवार को एक गिरफ्तारी के बारे में हमने आपको जानकारी दी थी और बताया था कि गया के डेल्हा थाना क्षेत्र के रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज के सेंटर सुपरिटेंडेंट Shakti Kumar को ईओयू ने गिरफ्तार किया है और बताया जा रहा है कि वहीं से पेपर लीक का मामला शुरू हुआ था। लेकिन जो आधिकारिक जो सूचना साझा की गई थी आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा, उसमें इसके बारे में पूरी जानकारी नहीं मिली थी। लेकिन अब जो जानकारियां इसके बारे में निकलकर सामने आ रही हैं वो बेहद चौंकाने वाली हैं, क्योंकि Shakti Kumar, जिसे आर्थिक अपराध इकाई ने पेपर लीक के मामले में गिरफ्तार किया है, वो JDU का नेता भी है। देखिए तस्वीरें भी सामने आ रही हैं। बिहार के जो पूर्व शिक्षा मंत्री रह चुके हैं अशोक चौधरी, उनके साथ की ये तस्वीरें हैं। साथ ही साथ जो JDU के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष हैं उपेंद्र कुशवाहा, उनके साथ की भी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। ये वही Shakti Kumar है जिसे पिछले दिनों आर्थिक अपराध इकाई ने गिरफ्तार किया है और उसका कहना है कि यही वो शख्स है जिसने पेपर लीक कांड की शुरुआत की थी। गया के डेल्हा थाना क्षेत्र के रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज का ये प्रिंसिपल भी है और 2018 में इस कॉलेज के मान्यता को समाप्त करने की बात कही जा रही है, लेकिन बावजूद इसके कॉलेज में कई प्रतियोगी परीक्षाओं का सेंटर पड़ता रहा है। और ऐसे में ये बड़ी खबर कि JDU का नेता बीपीएससी के पेपर लीक कांड में शामिल है। देखिए जो भी जानकारियां निकलकर सामने आ रही है वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक मामले में आर्थिक अपराध इकाई की टीम अब तक 15 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। आर्थिक अपराध इकाई द्वारा गठित एसआईटी की टीम ने शुक्रवार को डेल्हा स्थित रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज के केंद्राधीक्षक Shakti Kumar को गिरफ्तार किया था। गिरफ्तार शक्ति सिंह ने आर्थिक अपराध इकाई के समक्ष अपने अपराध को स्वीकार किया। गिरफ्तार Shakti Kumar ने बीपीएससी सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा प्रश्न पत्र के सी सेट को मोबाइल ऐप के जरिए स्कैन कर कपिलदेव नामक व्यक्ति को Whatsapp के माध्यम से भेजा था और प्रश्न पत्र लीक किया था। बताया जा रहा है कि गिरफ्तार Shakti Kumar डेल्हा में किराए के मकान में चलने वाले रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज का प्रिंसिपल है। इस कॉलेज की मान्यता 2018 में समाप्त हो चुकी है। बावजूद यहाँ विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं का सेंटर पड़ता रहा है। बीते 8 जून को बीपीएससी द्वारा आयोजित सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का सेंटर इस कॉलेज में पड़ा था। सुबह साढ़े दस बजे जैसे ही प्रश्न पत्र सेंटर पर पहुंचा Shakti Kumar ने उसे मोबाइल से स्कैन कर कर कपिल देव नामक शख्स को भेजा था, जिसके बाद प्रश्न पत्र लीक हो गया था। यह बात सामने आ रही है कि गया से गिरफ्तार बीपीएससी प्रश्न पत्र लीक के मामले का मास्टरमाइंड Shakti Kumar JDU का नेता है। Shakti Kumar पहले उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी रालोसपा का प्रदेश संगठन सचिव था। रालोसपा के JDU में विलय होने के बाद Shakti Kumar ने JDU की सदस्यता ग्रहण की थी। ऐसे में कई तस्वीरें भी सामने आई है जो हम आपको दिखा रहे हैं, जिसमें Shakti Kumar JDU के बड़े-बड़े नेताओं के साथ दिख रहा है। bpsc paper leak के मास्टरमाइंड Shakti Kumar का पॉलिटिकल कनेक्शन सामने आने के बाद ऐसी संभावना जताई जा रही है कि इसको लेकर एक बार फिर बिहार की राजनीति गर्म हो सकती है, और हो सकती है नहीं, गर्म होनी शुरू हो गई है, क्योंकि लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल तेज प्रताप यादव ने एक ट्वीट भी किया है। देखिए, वो लिखते हैं कि अब इस पे कुछ कहना है नीतीश कुमार चाचा जी, गया शहर का JDU नेता पर्चा लीक मामले में गिरफ्तार। उन्होंने इसके साथ ही JDU नेता के साथ जो Shakti Kumar का फोटो है उसे टैग किया है। तो कहीं ना कहीं बिहार की राजनीति तो गर्म होगी ही, लेकिन पर्चा लीक मामले में जब JDU नेता शामिल है तो क्या कुछ और बड़े लोगों के इसमें शामिल होने की शंका नहीं बनती है? क्या केवल Shakti Kumar, जो कभी रालोसपा का प्रदेश संगठन सचिव था, जो अब JDU का नेता भी है, सदस्यता उसने ग्रहण किया है, जो कि रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज का प्रिंसिपल है, वो कॉलेज जिसकी मान्यता आज से तीन चार साल पहले समाप्त हो गई, वहां पर प्रतियोगी परीक्षाओं का सेंटर दिया जाता है, बीपीएससी जैसे प्रतिष्ठित परीक्षा का सेंटर दिया जाता है, और ऐसे लोग इस परीक्षा में शामिल है। सोचिए कि पहले भी इन्होंने इस प्रकार के कितने ही कांड किए होंगे। ये तो पहला उद्भेदन है, लेकिन जिस प्रकार से आर्थिक अपराध इकाई कह रही है कि यहीं से वो शुरू हुआ था पेपर लीक कांड, यही वो असली मास्टरमाइंड है, क्या केवल यही है या और भी लोग हैं? राजनीति गरमाएगी, सवाल भी उठेंगे, पूछे जाएंगे JDU से, क्या कुछ जवाब होगा उसका इंतजार रहेगा। बन रही है Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।